नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह की त्रयोदशी तिथि के दिन प्रदोष व्रत रखने का विधान है। प्रदोष व्रत जब मंगलवार के दिन होता है तो उसे भौम प्रदोष व्रत के नाम से जाना जाता है। भौम प्रदोष व्रत के दिन भगवान शिव के साथ हनुमान जी की भी पूजा अर्चना करने का विधान है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2024 में पौष शुक्ल भौम प्रदोष व्रत कब है, 22 या 23 जनवरी को त्रयोदशी की तिथि क्या रहेगी, व्रत की विधि क्या है, व्रत की कथा क्या है और पूजा का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी प्रदोष व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। भौम प्रदोष व्रत के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए। उसके पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करे, घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करे और व्रत का संकल्प ले। भगवान शिव की पूजा अर्चना करे। शाम के समय एक बार पुनः स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करे। प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा अर्चना करे, भगवान शिव का जलाभिषेक करे और उन्हें पुष्प अर्पित करे। इसके पश्चात पंचफल, पंचमेवा, पंचमिष्ठान आदि का भोग लगाएं। भगवान शिव की आरती करें। भौम प्रदोष व्रत की कथा को पढ़े या सुने। साल 2024 में पौष शुक्ल भौम प्रदोष व्रत 23 जनवरी 2024 दिन मंगलवार को है। प्रदोष काल पूजा का समय रहेगा शाम के पाँच बजकर बावन मिनट से आठ बजकर तैंतीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी दो घंटे चालीस मिनट की। त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा 22 जनवरी की शाम सात बजकर इक्यावन मिनट पर और समाप्ति होगी 23 जनवरी की रात आठ बजकर उनतालीस मिनट पर। भौम प्रदोष व्रत की कथा के अनुसार एक समय की बात है, एक नगर में एक वृद्धा रहती थी जिसका एक ही पुत्र था। वृद्धा हनुमान जी की परम भक्त थी। वह प्रत्येक मंगलवार को नियम पूर्वक व्रत रखती थी। एक बार हनुमान जी ने उस वृद्धा महिला की श्रद्धा का परीक्षण करने का विचार किया। हनुमान जी साधु के वेश में वृद्धा के घर गए और पुकारने लगे, है कोई हनुमान भक्त जो हमारी इच्छा पूर्ण करे? पुकार सुन वृद्धा जल्दी से बाहर आई और साधु को प्रणाम कर बोली, आज्ञा महाराज। हनुमान जी साधु के रूप में बोले, मैं भूखा हूँ, भोजन करूंगा, तुम थोड़ी जमीन लीप दो। वृद्धा दुविधा में पड़ गई और हाथ जोड़कर बोली, महाराज, लीपने और मिट्टी खोदने के अलावा आप कोई दूसरी आज्ञा दे, मैं अवश्य पूर्ण करूंगी। साधु ने तीन बार प्रतिज्ञा कराने के बाद कहा, तू अपने बेटे को बुला, मैं उसकी पीठ पर आग जलाकर भोजन बनाऊंगा। ये सुनकर वृद्धा घबरा गई, लेकिन वो प्रतिज्ञाबद्ध थी। उसने अपने पुत्र को बुलाकर साधु को सौंप दिया। वेशधारी साधु हनुमान जी ने वृद्धा के हाथों से ही उसके पुत्र को पेट के बल लिटवाया और उसकी पीठ पर आग जलवाई। आग जलाकर वृद्धा दुखी मन से अपने घर में चली गई। इधर भोजन बनाकर साधु ने उस वृद्धा को बुलाया और कहा कि उनका भोजन बन गया है, तुम अपने पुत्र को पुकारो ताकि वो भी आकर भोग लगा ले। इस वक्त वृद्धा बोली, उसका नाम लेकर मुझे और कष्ट ना दे।
लेकिन जब साधु महाराज नहीं माने तो वृद्धा ने अपने पुत्र को आवाज दी। वो अपनी माँ के पास आ गया। अपने पुत्र को जीवित देख वृद्धा को आश्चर्य हुआ और वो साधु के चरणों में गिर पड़ी। तब हनुमान जी ने उस वृद्धा को अपने वास्तविक रूप के दर्शन दिए और वृद्धा को भक्ति का आशीर्वाद दिया। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।